एग्जाम रिलेटेड बातें करने के लिए Telegram पर आ जाइए, स्टूडेंट की आवाज़ उठाने के लिए Twitter पर आ जाइए, GK tricks and exam notice update के लिए Facebook और Instagram पर आ जाइए, बुक्स एंड पीडीएफ के लिए वेबसाइट पर लॉग इन कर लीजिए और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए।
स्वागत है दोस्तों एक बार फिर आप सभी लोगों का आपकी अपनी Times Of Knowledge फैमिली में। दोस्तों फाइनली एसएससी की तरफ से एक नोटिस आ चुका है, आपकी एग्जाम जितनी भी होने वाली थी और जो हो रही थी उससे रिलेटेड आपका जितना भी डाउट था वो अब क्लियर हो जाएगा प्रॉपरली। जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में कहा था, आपको बताया था प्रॉपरली कि कब एग्जाम होने वाली है और कितना टाइम लगने वाला है, लगभग आपको बहुत समय लगना है। तो अब साफ साफ एसएससी की तरफ से पूरी तरह से नोटिस आ चुका है, बहुत अच्छी तरह से इन्होंने लिखा है। कुछ चीज़ें नहीं लिखी हैं जिसकी ज़रूरत थी यहाँ पर, वो मैं बताऊंगा आपको, डिस्कस करूंगा। यहाँ डिस्कस करने से पहले आपको बता दूं कि एसएससी, आरआरबी और जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम है उसके लिए GENERAL SCIENCE और ट्रिक वीडियोस होंगे और GENERAL SCIENCE के लेक्चर वीडियोस भी होंगे शॉर्ट शॉर्ट। उन वीडियोस को हम बना रहे हैं और वो प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, चेकआउट कीजिए, अच्छा लगे तो सपोर्ट कीजिएगा ज़रूर, ताकि ऐसे ही हम कंटिन्यू उनको भी कर सकें और काफ़ी और एक्स्ट्रा चीज़ें भी कर सकें। तो प्लीज़ सपोर्ट बनाइएगा। यहाँ पर एसएससी की तरफ से जो नोटिस आया आज की तारीख में, जैसा कि पिछले वीडियो में हमने बताया था पहले कि आपको जो तीन तारीख को वो फिर से रिव्यू करेंगे इस चीज़ को, इस सिचुएशन को, तो उन्होंने किया। चार तारीख को यहाँ पर नोटिस जारी किया है। और जैसा कि आप जानते हैं कि लॉकडाउन दो महीने दो हफ्ते के लिए और एक्सटेंड हुआ है, तो अभी जैसा कि दो हफ्ते तक तो कुछ चीज़ें होनी नहीं थी, बट बात आती है जैसा कि हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था कि आखिरकार कितना वक्त लग सकता है, तो उसमें हमने कहा था कि मेजर सिटीज़ जितनी है वो रेड जोन में है और वहाँ पर अभी बहुत समय लगने वाला है सब कुछ क्लियर होने में। और जितनी मेजर सिटीज़ होती हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि वहाँ पे large amount of number of students जो रहते हैं, लार्ज अमाउंट ऑफ स्टूडेंट्स वहीं से आपके एग्जाम देने आते हैं और एसएससी के कितने स्टूडेंट एग्जाम नहीं दे पाते। और दूसरी बात, मेनली सेंटर जितने भी है मेजर सिटीज़ में ही होते हैं, काफ़ी सेंटर्स होते हैं, तो वो कैसे अरेंज होगा। और तीसरी बात ये थी हमने रखी थी कि ट्रांसपोर्टेशन तो है नहीं, तो कैसे स्टूडेंट्स वहाँ पर जाएंगे। तो ये सब चीज़ें थी, तो ऑब्वियसली इनमें समय लगना था, ये फैक्ट वाली बात है। तो इस चीज़ को तो काफ़ी टाइम हो जाएगा कि एग्ज़ाम बहुत टाइम बाद होने वाली है, क्योंकि अभी ये लॉकडाउन जैसे अठारह को भी किया, सत्रह को भी, जो भी लास्ट डेट होगी उस पर अगर नहीं भी होता है और एक्सटेंड अगर उस रियायतें दी जाती है, बट मेजर ये प्रॉब्लम रहेगी कि रेड जोन तो रेड जोन में समय लगेगा उसको ग्रीन जोन तक आने में, और दूसरी के ट्रांसपोर्टेशन अभी एकदम से नहीं ओपन होगा। तो ये साफ इन्होंने यहाँ पर बात लिखी है कि ये सब रीज़न के कारण एसएससी अभी एग्ज़ाम नहीं ले रहा है और अभी काफ़ी टाइम लग सकता है, ये वो भी मानता है। और वो सब सिर्फ और सिर्फ अभी गवर्नमेंट की तरफ से जो भी आगे आते हैं रेस्ट्रिक्शन हटते हैं इन सब चीज़ों पे। मेजर इन्होंने यही लिखा है, यहाँ पे लाइन तो आप पढ़ेंगे नोटिस को तो उसमें यही लिखा गया है कि ट्रांसपोर्टेशन एयर हो या फिर बस हो या फिर ट्रेन हो, रोड ट्रांसपोर्ट हो, जितना भी ट्रांसपोर्ट है ये ओपन होंगे, उसी के बाद एग्ज़ाम दिया जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट लाइन इन्होंने जो लिखी है, जो कि मुझे अच्छा लगा, एसएससी ने ये चीज़ क्लियर की, अदरवाइज काफ़ी कई बार वो इस इस तरह से क्लियर नहीं करता है। वो उन्होंने लिखी है कि date of the examination will be announced.
At least one month in advance, मतलब आपको एक महीने के पहले बता दिया जाएगा कि आपकी जो एग्ज़ाम है वो अब होने वाली है। तो एक महीना का स्पान आपको मिलेगा, अचानक से नहीं लेगा एसएससी की, जैसा कि पहले कभी-कभी कर देता था कि आप जैसे आपको टाइम मिल ही चुका है तो अचानक से एसएससी ले ले, एक हफ्ते बाद पहले बता दे, ऐसा नहीं, एक महीने आप पहले आपको हर एग्ज़ाम के बारे में बताएगा। नया स्केड्यूल, नया टाइम टेबल आपको वो जारी करेगा और सारी चीज़ें पोस्टपोन होगी जितनी भी होने वाली थी, चाहे स्टेनो की होगी, चाहे SSC CHSL होगी, चाहे जेई हुई थी पोस्टपोन, ये सब चीज़ें आगे बढ़ जाएगी, एक्सटेंड हो जाएंगी, इन सब की नई डेट्स आएंगी और वो आपको बता दी जाएगी एक महीने पहले। और ये सब चीज़ें जब होगी जब गवर्नमेंट रेस्ट्रिक्शन हटा देगा सब जगह से और कोरोना पूरी तरह से यहाँ से चला जाएगा। दोस्तों एक बात और बतानी थी आप लोगों की जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जैसा कि SSC CHSL की तीन दिन एग्जाम हुई थी पहले, ऑलरेडी हो चुकी थी, उन कैंडिडेट्स की फिर से एग्जाम होगी या नहीं होगी ये बहुत बड़ा सवाल था, क्योंकि उसके बाद से पोस्टपोन हो गई थी सारी चीज़ें। तो एसएससी ने लिखा है कि वो उन लोगों की एग्ज़ाम नहीं लेगा फिर से, जो बचे हुए कैंडिडेट्स हैं जिनकी नहीं हुई थी सिर्फ उन्हीं की एग्ज़ाम लेने वाले हैं एसएससी की तरफ से। यहाँ पर साफ लिखा हुआ है for the remaining candidates for CHSL exam, तो ये साफ लिखा हुआ है। अब एक बात आती है कि ऑब्वियसली यहाँ पर एसएससी की गलती मैं मानता हूँ, जो कि कोई गलती नहीं है, उन्होंने एग्ज़ाम दिए, क्योंकि एसएससी की गलती मैं इसलिए मानता हूँ, आवाज़ इस पर उठाएंगे ये लोग जितने भी एग्ज़ाम देने गए थे ना। अभी ऐसी ऐसी चीज़ होनी नहीं चाहिए, I know, but ये चीज़ यहाँ पर गलत है एसएससी की। जैसा कि हमने भी इवन जब ये एग्ज़ाम हो रही थी, अब Times Of Knowledge फैमिली ने जितने भी आप लोग सब हैं, सब लोगों ने साथ दिया था ट्वीट की मदद से और सारे मेल की मदद से हम लोगों ने कहाँ तक आवाज़ पहुँचाई थी और फाइनली एग्ज़ाम यहाँ पर पोस्टपोन भी हुई थी। उस दौरान हम जो इस चीज़ से लड़ रहे थे कि एग्ज़ाम पोस्टपोन होनी चाहिए, वो चीज़ गलत कर रहा है एसएससी, तो हो भी गई थी। बट जो एग्ज़ाम पहले दे चुके थे उस समय ऐसा तो था नहीं कि उस समय सारी चीज़ें सही थी, उस समय भी हर चीज़ प्रॉब्लम में ही थी, कोरोना यहाँ पर आ चुका था, काफ़ी चीज़ें प्रॉब्लम में चल रही थी, हमें सेफ्टी मेजर दिए गए थे। हाँ लॉकडाउन स्टार्ट नहीं हुए थे, बट हाँ प्रॉब्लम तो थी ना, हर चीज़ें तो आ चुकी थी ना कंट्री में, तो उस दौरान भी एग्ज़ाम देने काफ़ी बच्चे गए थे। दूसरी बात, कई जगह प्रॉब्लम भी आई थी ट्रांसपोर्टेशन में, काफ़ी मेजर सिटीज़ में कई बच्चे एग्ज़ाम नहीं दे पाए थे, ये भी हुई थी फेस। अगर आपको भरोसा नहीं होता तो मैं दिखा देता हूँ, मेल और मैसेज इतने पड़े हैं ना ऐसे स्टूडेंट्स के जो कि एग्ज़ाम नहीं देने पहुँच पाए थे। तो ये चीज़ें बहुत हुई थी, तो उन लोगों के साथ ऑब्वियसली गलत हुआ, इसलिए मैं कहता हूँ कि वो चीज़ आवाज़ उठाने लायक होगी, भले ही गलत है वो चीज़ कि ऐसा नहीं होना चाहिए लीगल तौर पे, बट हाँ अगर हम देखा जाए तो काफ़ी टाइम, अब देखिए ना, अब उनकी भी गलती नहीं है ना बच्चों की, वो तो एग्ज़ाम देने गए थे, बट हाँ यहाँ पर टाइम इतना ज़्यादा मिल गया बाकी स्टूडेंट्स को, वो भी उनको नज़र में आएगा कि यार इतना टाइम उनको मिल गया, हम लोग तो डायरेक्ट ऐसे ऐसे पेंडेमिक में यहाँ पर इतनी ख़राब सिचुएशन में पेपर देने जा रहे हैं, एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, तो किस मेंटेलिटी से ले गए थे हम लोग, तो वो चीज़ें भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम वाली हो सकती हैं। तो उन लोगों को मेंटली उस चीज़ के लिए काफ़ी बुरा लगेगा, क्योंकि ये ना एग्ज़ाम उन लोगों ने दे चुके हैं, अब जितने टाइम बाद इतने टाइम बाद अच्छे से बाकी लोग देंगे जब सब चीज़ सिचुएशन नॉर्मल हो जाएगी, और वो लोग उस सिचुएशन में एग्ज़ाम देने गए थे, तो इसलिए ये चीज़ गलत है। अभी इस चीज़ पर आगे इस चीज़ पर भी बहुत कुछ होने की उम्मीद है, वैसे संभावना मुझे लग रही है, क्योंकि स्टूडेंट्स ऐसे नहीं रुकते। तो ये रही बात। अब दूसरी बात यह कि एक चीज़ है कि रिजल्ट के बारे में इन्होंने कुछ नहीं किया, जैसे कुछ रिजल्ट पेंडिंग थे उसके बारे में यहाँ पर अभी तक डिस्कस नहीं किया, जबकि अभी तक वो आ जाने चाहिए थे, बट अभी वो बार उस बारे में अभी कोई अभी यहाँ पर डिस्कशन नहीं हुआ है, ना ही बताया गया है, तो रिजल्ट के लिए अभी फिर हमें वेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर ये बात थी। तो ये एग्ज़ाम देखिए, फॉलोइंग एग्ज़ाम इन्होंने लिखी हुई है आपके सामने, सब एग्ज़ाम बाद में होने वाली है। अब इसके बाद ये रिव्यू करेगा, जैसे अठारह को लॉकडाउन हटेगा, एक्सटेंड हुआ जो हुआ है उसे हटेगा या फिर और एक्सटेंड होगा वो अभी से कह नहीं सकते, बट अठारह तारीख को फिर से सिचुएशन रिव्यू होगी और हमें फिर नई एक अपडेट मिली जाएगी। तो यहाँ पर ये चीज़ लिखी हुई है और, और एसएससी की वेबसाइट पर वो रेगुलर अपडेट्स आपको रिव्यू करेंगे, जो जो वो देते जाएंगे। यहाँ पर देखिए, annual calendar of the examination of the commission will be reviewed in light of the decision of the government with regard to the lifting of restriction of lockdown across the country. कि सभी जगह से लॉकडाउन हटेगा तभी हो पाएगा। ऐसा नहीं है कि आपकी स्टेट या फिर आपकी सिटी लॉकडाउन से हट गई है तो आप एग्ज़ाम यहाँ पर स्टार्ट होने लग जाएगी, ऐसा नहीं होगा। मेजर सिटीज़ कितनी रेड जोन में आ चुकी हैं, वो वहाँ कितनी प्रॉब्लम्स हो रखी है आप जानते ही हैं। तो ओवरऑल अपने अक्रॉस द कंट्री सब जगह से अब ये सब प्रॉब्लम सही हो जाएगी तब जाके आपके एग्ज़ाम कंडक्ट होंगे। और जैसा मैंने पहले भी कहा था कि इसमें बहुत लंबा प्रोसेस है, फैक्चुअल बात है चाहे बुरी हो, पर इसमें थोड़ा समय लगने वाला है। और हम जब तक हम लोगों को कुछ नहीं, अच्छे से रहना, अच्छा खाना खाना, अच्छा पानी पीना, अच्छे से स्व-, स्वास्थ्य का ध्यान रखना, घर के अंदर रहना और बस मेहनत करते जाना है। आपको एक्स्ट्रा टाइम मिला है, आप कुछ और भी अपनी चीज़ें प्रोफेशनल, आप इंजीनियर्स होंगे या फिर क्या कहते हैं कुछ भी होंगे, अलग-अलग चीज़ें अलग-अलग फील्ड से आप बिलोंग करते होंगे और काफ़ी आपकी हॉबीज़ होंगी या फिर काफ़ी आपके कुछ पैशंस होंगे, उसमें ग्राइंड कीजिए। आपके पास एक्स्ट्रा टाइम मिल रहा है, पढ़ाई में थोड़ी मेहनत एक्स्ट्रा कीजिए, अच्छे से प्रिपेयर रहिए, ऑलरेडी प्रिपेयर रहिए ना। देखिए ऐसे तो है नहीं SSC EXAM होगी, आरबी की एग्ज़ाम होगी, सिंगल फेज़ वाली हैं, उनमें आगे भी मल्टीपल फेजेस होते हैं, तो इसलिए ऑलरेडी पहले से प्रिपेयर हो जाइए उस चीज़ को लेकर। तो काफ़ी चीज़ें बहुत कुछ कर सकते हैं आप इस इन दिनों, तो सब करते रहिए बस ऐसे ही। एंड नेक्स्ट अपडेट जो भी एसएससी की तरफ से एग्जाम से रिलेटेड आएगी वो भी हम बता देंगे, यहाँ पे कवर कर लेंगे। जब तक के लिए विदा लेता हूँ आप सभी लोगों से। जय हिंद, वंदे मातरम।